हेलो दोस्तों, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि SRVCC होता क्या है, SRVCC हैंडओवर प्रोसेस क्या है, जिस टाइम हमारा SRVCC होता है क्या-क्या प्रोसेस फॉलो होते हैं, हमारा जो नेटवर्क है VoLTE नेटवर्क है, LTE VoLTE नेटवर्क है, वो लीगेसी नेटवर्क में कैसे जाता है और लीगेसी से वापस LTE VoLTE नेटवर्क में कैसे आता है, उस प्रोसेस को फॉलो करके क्या-क्या प्रोसेस है उसको जानेंगे। SRVC से EUTRAN पर हमारा नेटवर्क कैसे चला जाता है उस टाइम पे जब कवरेज जो हमारा VoLTE का कवरेज है वो नहीं होता है, LTE VoLTE कवरेज नहीं है, तो EUTRAN पे हमारा जो नेटवर्क है वो चला जाता है, कॉल डिस्कनेक्ट नहीं होती है, वो किस तरीके से होती है उस बारे में बात करेंगे। हैंडओवर सिलेक्शन जो SRVC से हैंडओवर सिलेक्शन है वो तो यहाँ पे तीन आपको बताया गया है, VoIP packet switch handover, C S plus P S यानी circuit switch plus packet switch handover और C S only S R V C। ठीक है, ये प्रोसेस क्या है उस बारे में बात करेंगे। उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में दिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं SRVCC क्या होता है। देखिए, SRVCC की फुल फॉर्म होती है single radio voice call continuity. ठीक है, SRVCC happens only when we are connecting to VoLTE network. SRVCC केवल तभी होगी जब आपका हैंडसेट मोबाइल जो होता है आप यूज़ करते हैं वो VoLTE नेटवर्क से कनेक्ट हो। ठीक है, या आपका जो हैंडसेट है वो VoLTE इनेबल्ड हो, उसके अंदर जो सिम है सिम के अंदर VoLTE इनेबल होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं डाउन में VoLTE इनेबल्ड जो ऑप्शन है मोबाइल के अंदर होता है सिम कार्ड सेटिंग के अंदर, अगर वो इनेबल है तो ही आपके नेटवर्क पर VoLTE शो करेगा, या सिम के अंदर अगर इनेबल्ड है VoLTE तो ही यहाँ पर VoLTE शो करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। अगर नेटवर्क साइड में भी VoLTE नहीं है तो भी आपका यहाँ पे इनेबल करने के बाद भी क्या होगा, VoLTE शो नहीं करेगा। SRVC single radio voice call continuity is a scheme that enables inter rate access technology. Okay, inter rate handover as well as handover from packet data to circuit switch data voice call. ठीक है, ये क्या होता है, एक तरह का हैंडओवर होता है जो पैकेट स्विच से यानी 4G से पैकेट्स पे कॉल चल रही है तो वो 3G में अगर स्विच कर रहा है यानी सर्किट स्विच पे स्विच कर देता है। ठीक है, मीन्स इफ़ योर मोबाइल और हैंडसेट और UE support VoLTE not support VoLTE जो अभी बताया है, अगर आपका मोबाइल हो, हैंडसेट हो या UE हो, अगर VoLTE सपोर्ट नहीं करता है तो उस केस में क्या होता है, आपकी C S R V C C S R V C C नहीं होती है। ठीक है, Also from network side, वही नेटवर्क साइड पे भी अगर आपका वोल्टी नहीं है, if network not enabled VoLTE और not activated VoLTE SRVCC can not be happen. ठीक है, अब देखिए SRVCC होती क्या है, किस तरह से होती है वो जानते हैं। Single radio voice call continuity is required within LTE as voice calls. ठीक है, SRVCC VoLTE के अंदर एक वॉइस कॉल की तरह क्या करा गया है, रिक्वायरमेंट हुई है इसकी। किस तरीके से often need to be transferred between LTE and legacy circuit switch services. ठीक है, इसकी ज़रूरत कब हुई, जब हमारा नेटवर्क जहाँ पे जो LTE नेटवर्क होता है, LTE VoLTE नेटवर्क है, वहाँ पर कवरेज, जहाँ पर कवरेज नहीं जा सकता है, क्योंकि जो इसका बैंड यूज होता है, बैंड यूज़ कर रहे हैं सभी 2300 यानी बैंड 40 और 41 यूज़ कर रहे हैं LTE के लिए, ठीक, बैंड 18 यूज़ कर रहे हैं FDD के लिए। ठीक, उसमें केस में क्या होता है, अगर इसका नेटवर्क नहीं जा रहा है तो जो हमारा 2G और 3G लीगेसी नेटवर्क है उनकी सर्विस वहाँ पे अवेलेबल होती है। ठीक है, उस केस में क्या होगा, जहाँ पर हमारा वोल्टी का नेटवर्क नहीं होगा वहाँ पे हमारा हैंडओवर हो जाएगा लीगेसी नेटवर्क को, 3G को या 2G को, तो हमारी कॉल कंटिन्यूसली चलती रहेगी, डीएक्टिवेट नहीं होगी यानी ड्रॉप नहीं होगी, कस्टमर क्या होगा, इरिटेट नहीं होगा। ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, जब हमारा नेटवर्क होगा service like 2G GSM और 3G UMTS as coverage of LTE may not be complete. ठीक है, अगर LTE का कवरेज कंप्लीट नहीं है तो वहाँ पे 2G GSM में कॉल हमारी चली जाएगी या हैंडओवर हो जाएगी या 3G UMTS में। ठीक है, as voice calls in LTE are packet data based. ठीक है, LTE के अंदर हमारी वॉइस कॉल जो है वो पैकेट डेटा बेस्ड है within the IMS environment, जो IMS नेटवर्क है उसके अंदर call continuity with legacy circuit switch services is not straightforward and can be handled in various ways. ठीक है, तो चलिए अब बात करते हैं हम SRVCC प्रोसेस होता क्या है, उसके स्टेप्स क्या हैं, उनको जानने की कोशिश करते हैं, उसको हैंडओवर किस तरीके से होता है। जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हैं LTE EPC, ठीक, ये IMS नेटवर्क है और ये लीगेसी नेटवर्क है 2G एंड 3G। ठीक, अब देखते हैं इसका प्रोसेस क्या। देखिए सबसे पहला प्रोसेस क्या है, the handover process is initiated by a request for session transfer from the IMS CSCF। ठीक है, सबसे पहले जो हैंडओवर प्रोसेस इनिशिएट होगा वो उसके लिए एक रिक्वेस्ट जाएगी सेशन ट्रांसफ़र की। ठीक है, किससे, IMS CSCF, ये है CSCF IMS में, उससे रिक्वेस्ट जाएगी। The IMS CSCF respond simultaneously, ये क्या करेगा, रेस्पॉन्ड करता रहेगा विद टू कमांड्स, दो कमांड्स के साथ में, one to the LTE network and other to the legacy network. एक कमांड किसके पास, LTE के पास और दूसरी लीगेसी नेटवर्क के पास। The network LTE network receive a radio access network handover execution command, जो LTE नेटवर्क है वो रिसीव करेगा radio access network handover execution command को थ्रू द MME। ठीक है, MME से रिसीव करेगा एंड LTE रैन। ठीक, this instructs the user device to prepare to move to a circuit switch network for the voice call. ठीक है, ये क्या इंस्ट्रक्ट करेगा डिवाइस के लिए वह मूव्स हो जाए सर्किट स्विच नेटवर्क को वॉइस कॉल पर। ठीक, the destination legacy network circuit switch network receive a session transfer response preparing it to accept the call from the LTE network. जो हमारा लीगेसी नेटवर्क है वो रेडी हो जाएगा रिसीव करने के लिए सेशन को। ठीक है, कि अब हमारी कॉल जो हमारे पास कॉल है वो LTE नेटवर्क से हमारे पास आ रही है। After all the commands have been executed and acknowledged, the call is switched to legacy network. ठीक है, जब कमांड होगा एग्जीक्यूट हो जाएगी और एक्नॉलेज्ड हो जाएगी, जो कॉल है वो स्विच्ड हो जाएगी लीगेसी नेटवर्क को। ठीक, with the IMS CSCF still is control of the call, जबकि उस कॉल का कंट्रोल IMS के पास भी होगा। ठीक, अब जानते हैं लीगेसी नेटवर्क पर कैसे जाती है। देखिए legacy network to LTE, legacy network से LTE के अंदर कैसे जाती है। लास्ट में जाना, यहाँ पर जाना था हमने LTE से लीगेसी नेटवर्क में किस तरह से गई। अब यहाँ पे लीगेसी नेटवर्क से LTE में वापस कॉल कैसे जाएगी, जहाँ पर हमारा VoLTE का कॉल कवरेज द्वारा से आ जाएगा तो वहाँ पे कैसे जाएगी। देखिए, when returning a call to the LTE network much of same functionality is again used. उसी तरीके से जो फंक्शनैलिटी होगी वो यूज होगी। To ensure the VoLTE device is able to return to the LTE RAN from the legacy RAN, there are two options to the legacy RAN can implement to provide a swift and effective return. Number one, allow LTE information to be broadcast on the legacy RAN so the LTE device is able to perform the cell reselection more easily. Okay, simultaneously release the connection to the user device and redirect it to the LTE RAN. ठीक, कुछ इंटरप्शंस होते हैं SRVCC के लिए, वो क्या है उनके बारे में जानते हैं। Number one, one of the key issue with VoLTE and SRVCC is the interruption time when handling over from an LTE RAN to a legacy RAN. The key methodology behind reducing the time is to simultaneously perform the redirection of RAN and session. Okay, in this way the user experience is maintained and the actual interruption time is not under noticeable. अब आपको दिखाते हैं प्रोसेस, वो प्रोसेस जो हमारा SRVCC 3G के अंदर जब हमारा हैंडओवर होगा, SRVCC होगी, उसका प्रोसेस क्या है वो बात जानने की कोशिश करते हैं। देखिए SRVCC policy selection process from EUTRAN to सॉरी EUTRAN, वो क्या है उस बारे में जानने की कोशिश करें। देखिए सबसे पहला प्रोसेस होगा स्टार्ट हुआ। स्टार्ट होने के बाद यहाँ पे ये क्वेश्चन करेगा कि are V I P packet switch handover required me meet, अगर रिक्वायरमेंट मीट हो रही है तो क्या होगा, जो perform V I P packet switch handover, ठीक है, तो क्या होगा, ये जो हैंडओवर होगा वो परफॉर्म हो जाएगा, यानी perform circuit switch plus packet switch S R V C C. अगर हमारा यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन नहीं है, यस, यानी जो हमारी वी आई पी की रिक्वायरमेंट मीट नहीं हो रही है तो नो है, ठीक। नो होने के बाद ये दूसरा क्वेश्चन रेज करेगा R C S plus P S S R V C C requirement meet, अगर ये नहीं मीट कर रही है तो फिर थर्ड क्वेश्चन होगा, अगर मीट कर रही है तो ये इधर यस होगा, परफॉर्म कर देगा SRVCC को C S plus P S S R V C C के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, हमारा यहाँ पे SRVCC हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन इसमें ये था कि अगर C S plus P S S R V C C भी मीट नहीं कर रही है, वी आई पी भी मीट नहीं कर रहा है, तो थर्ड क्वेश्चन है हमारा R C S only S R V C C requirements meet, अगर ये रिक्वायरमेंट मीट कर रही है तो क्या होगा, perform C S only S R V C C, ठीक है, परफॉर्म कर देगा SRVCC को। अगर नहीं है तो फिर क्या होगा, एंड हो जाएगा प्रोसेस, ठीक है। देखिए if S R V C C to UTRAN are supported on the network, ठीक है, अगर ये नेटवर्क पर सपोर्ट कर रहा है S R V C C UTRAN के लिए, the eNode B delivers measurements configurations, तो इनोड भी क्या करेगा, डिलीवर करेगा मेजरमेंट्स कॉन्फ़िगरेशंस को, instructing the U Es to measure neighbouring UTRAN cells, ठीक है। Cells in the first valid measurement reports are selected as target cell for SRVCC. जो जितने भी सेल्स होंगे, जो हमारी सबसे पहली मेजरमेंट रिपोर्ट होंगी उसमें सेलेक्ट हो जाएंगे 3G के जितने भी सेल्स होंगे टारगेट सेल्स की तरह, ठीक। अब चलते हैं ये प्रोसेस देखते हैं जो हमारा हैंडओवर सिलेक्शन प्रोसेस थे किस तरीके से होते हैं उनके बारे में जानते हैं। देखिए जो अभी फिगर देखा था आपने, above figure show the handover policy selection process to UTRAN when bearer of Q C I one exist, ठीक है। ये थ्री हैंडओवर सिलेक्शन सीक्वेंस है, उनके बारे में जानते हैं। V O I P packet switch handover, C S plus P S S R V C C और C S only S R V C C, ठीक। If requirements of the preceding three handover are not meet, इन तीनों में से अगर कोई भी रिक्वायरमेंट मीट नहीं कर रही है, हैंडओवर मीट नहीं हो रहा है, तो जो आपको हैंडओवर होगा वो परफॉर्म नहीं होगा, आपकी कॉल ड्रॉप हो जाएगी जहाँ पर VoLTE कवरेज नहीं होगा।
ठीक है, तो सबसे पहले देखिए एक नोट है यहाँ पे, वो क्या है उसे जान लीजिए। The redirection can not function as a handover policy for QCI 1 VoIP service. Okay, otherwise call drop occur. The redirection handover is controlled by the redirection option of the inter-rate policy configuration group dot UTRAN handover configuration parameter. ठीक है, इसके द्वारा रीडायरेक्ट होता है। सबसे पहला पॉइंट था हमारा VoIP packet switch handover. VoIP packet switch handover. The VoIP packet switch handover from EUTRAN to UTRAN is controlled by the UTRAN VoIP cap switch. ठीक है, जो VoIP packet switch handover होता है यानी 4G से 3G के लिए, वो कंट्रोल होता है किसके द्वारा, यूट्रान VoIP cap switch के द्वारा। ठीक, ये किसका ऑप्शन है, ये ऑप्शन होता है eNode B algo switch dot handover mode switch का। ठीक है, ये इसका पैरामीटर्स ऑप्शंस होता है जो इसको कंट्रोल करके रखता है। ठीक, सेकंड पॉइंट था हमारा C S plus P S S R V C C. इसके लिए क्या क्या प्रोसेस है, क्या क्या फॉलो होते हैं स्टेप्स, वो जानते देखिए। To trigger C S plus P S S R V C C follow these operations. First, enable S R V C C from EUTRAN to UTRAN, वो इनेबल करना चाहिए, which is controlled by the UTRAN S R V C C switch, जो किसके द्वारा कंट्रोल हो रहा है, यूट्रान S R V C C switch के द्वारा। Option of the cell level parameter, cell level parameter किसका ये ऑप्शन है, सेल लेवल पैरामीटर्स का। सेल लेवल पैरामीटर्स है क्या, cell H O para configuration dot H O mode switch. ठीक है, इसका एक parameter. Enable packet switch handover from EUTRAN to UTRAN, packet switch handover भी आपका इनेबल होना चाहिए, यानी 4G से कि, किस पर आपका 3G पर। ठीक है, which is controlled by the, जो कंट्रोल होगा किसके द्वारा, यूट्रान P S H O switch. ठीक है, option of the cell level parameter cell H O para C F G dot H O mode switch. ठीक, select the S R V C C and packet switch handover option of the inter rate policy configuration group dot UTRAN handover configuration parameter. Next, set the standard QCI dot inter-rate policy configuration group or extended QCI dot inter-rate policy configuration group parameter to configure the handover policy for the corresponding QCI. Okay, and if services with different QCI exist, the handover policy for the highest priority QCI prevails, and uh, the handover policy priority of each QCI is controlled by the cell standard QCI dot QCI priority for handover parameter. ठीक है, you are advised to set the handover policy priority of QCI 1 to 1 यानी highest and that of QCI 5 to 9 lowest. Okay, अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट था enable UTRAN cell circuit switch, जो आप सेकंड पॉइंट था हमारा, सेकंड पॉइंट था C S plus P S S R V C C में क्या था, enable UTRAN cell C S and P S handover indication, C S P S handover जो होगा वो इंडिकेशन क्या इनेबल होना चाहिए, which is controlled by the, वो इसके द्वारा कंट्रोल होगा। ये पैरामीटर हमारा क्या है, UTRAN external cell dot C S P S handover, ठीक, इंडिकेशन ये आपका इनेबल होना चाहिए। If this parameter set to boolean false, अगर ये पैरामीटर आपका बुलियन फॉल्स सेट किया हुआ है, the external UTRAN cell does not support S R V C C, जो आपका एक्सटर्नल यूट्रान सेल है, टारगेट सेल है, वो सपोर्ट नहीं करेगा SRVCC को for concurrent circuit switch and packet switch services के लिए, ठीक। If this parameter is set to boolean true, ठीक है, अगर वो ट्रू है तो उसके लिए external UTRAN cell support SRVCC for concurrent circuit switch and packet switch services. For macro and lamp site eNodeBs when triggering SRVCC for circuit switch and packet switch, the eNodeB decide whether the check circuit switch and packet switch handover indication of the external UTRAN cell based on the CN operator handover configuration dot SRVCC with packet switch based cell cap switched parameter. Okay, when this parameter is set to on, अगर ये पैरामीटर आपका जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये पैरामीटर ऑन है, तो eNode B does not check the circuit switch packet switch handover indication, तो क्या होगा, eNode B इसे चेक नहीं करेगा पैरामीटर को, जो कि है एक्सटर्नल यूट्रान सेल का पैरामीटर, ठीक। When this parameter set to off, अगर ये पैरामीटर आपका ऑफ है, the eNode B checks the C S P S handover indication, अगर ये आपका ऑफ हो रहा है, ये पैरामीटर आपका ऑफ हुआ है, तो उस टाइम पे eNode B आपका चेक करेगा इस पैरामीटर को, जो कि एक्सटर्नल न्यूट्रॉन सेल का पैरामीटर है, ठीक। For micro eNode Bs when triggering SRVCC to circuit switch and packet switch services, the eNode B does not support the this parameter and check circuit switch and packet switch handover indication of the external UTRAN cell directly. Okay, हमारा थर्ड था सर्किट स्विच ओनली SRVCC, वो कैसे ट्रिगर होती है उसके बारे में जानते हैं। To trigger circuit switch only SRVCC you must perform the following operations.
That is number one, enable SRVCC from EUTRAN to UTRAN, हमें SRVCC को इनेबल करना है, ठीक। Which is controlled by this parameter, this is UTRAN SRVCC switch option of the cell level parameter, cell handover parameter configuration dot handover mode switch, ठीक है। इसका एक पैरामीटर है जो सेल लेवल पैरामीटर है वो कंट्रोल होना चाहिए, ठीक। Select the SRVCC option of the inter rate policy group configuration dot UTRAN handover configuration parameter, ये आपको सेलेक्ट करके रखना है इस पैरामीटर को, ठीक। Set the standard QCI dot inter rate policy configuration group ID, ठीक है, ये आपको सेट करना है। दूसरा extended QCI dot inter rate policy configuration group ID, ठीक है, parameter to configure the handover policy for the corresponding QCI, ठीक। If services with different QCI exist, अगर जो सर्विसेज है वो डिफरेंट डिफरेंट QCI के साथ कंट्रोल हो रही हैं, एग्जिस्ट कर रही हैं, the handover policy for the highest priority QCI prevails. Okay, the handover policy priority of each QCI is controlled by this parameter, that is cell standard QCI dot QCI priority for handover. ठीक, now you are advised to set the handover policy priority of QCI 1 to 1, which is highest, and that of QCI 5 to 9, that is lowest. Okay, that's all. तो इस वीडियो में आपने जाना SRVCC के क्या क्या प्रोसेस हैं, किस तरीके से होती है। नेटवर्क साइड में S R V sorry VoLTE enable है और हैंडसेट साइड में भी अगर VoLTE इनेबल है तभी आपकी SRVCC पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।